Hello guys, very good morning, good afternoon और गुड इवनिंग, आप जिस भी टाइम में देख रहे होंगे। सो, मैं सीए इंटर का स्टूडेंट हूँ और मेरा ग्रुप वन क्लियर हो चुका है, ग्रुप टू का रिजल्ट अभी पेंडिंग है और मैंने अभी करंटली रिसेंटली आईटीटी की अपनी क्लासेस कंप्लीट की हैं। सो, ये रहा मेरा सर्टिफिकेट। अब वो सर्टिफिकेट भी आ गया, मतलब पंद्रह डेज़ बीतने के बाद, जैसे ही आपका फिफ्टीन डेज़ कंप्लीट होता है उसके दस दिन बाद या दस दिन विद इन टेन डेज़ आपका आईटीटी सर्टिफिकेट मिल जाता है, इशू हो जाता है। सो, मेरा मैं आपको आईटीटी के बारे में कुछ अपना एक्सपीरियंस, अपने प्रोजेक्ट और क्या क्या मेरा टाइम ड्यूरेशन था, कैसे मैंने उसे हैंडल किया, और वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही आपको मैं आगे वाले आने वाली वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि अभी जैसे मेरा ग्रुप वन क्लियर हो चुका है, मैंने ओसी की क्लासेस पहले कर चुकी हैं, ओसी क्लास मैंने इंदौर से ही की थी, अब ये भी आईटीटी भी इंदौर से चल रहा था मेरा। तो मैंने इस बीच जो मेरा टाइम लगे मैंने अपनी पढ़ाई को कैसे मैनेज किया और साथ में अगर और मैंने अपनी अर्निंग्स भी की अर्निंग्स को भी कैसे मैनेज किया, ठीक है, वो सब आने वाली वीडियो में मैं आपको धीरे धीरे डिस्कस करता रहूँगा। सो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मेरा जो बैच है वो सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर लिखा है और जो बैच इंदौर से मैंने किया था और वो स्टार्ट हुआ था थर्टीन एक मिनट थर्टीन जनवरी से थर्टी फर्स्ट जन तक, लास्ट डेज ऑफ जनवरी, ठीक है। और अभी आज हो गई, आज हो गई, आप देख रहे हैं टाइम एट फेब, तो आठ फेब तक में ये मेरा सर्टिफिकेट इशू हो चुका है, ठीक है। अब चलिए चलते हैं अपने, मैंने आपको सर्टिफिकेट इसलिए दिखाया क्योंकि जिससे आपको अप्रोप्रिएट आपको क्लियर हो जाए कि मैंने जो सर्टिफिकेट, मैंने जो असाइनमेंट सबमिट किए हैं या मैंने जो फिफ्टीन डेज की ट्रेनिंग की है वो मेरी ट्रेनिंग सही थी और मैं उसमें पास आउट हुआ, तभी मैं आपको प्रॉपरली इंडिकेट प्रॉपरली आगे कैसे आपको इसे डील करना है, कैसे आपको असाइनमेंट बनाना है, मैं आपको प्रॉपरली कम्युनिकेट कर पाऊँ। अगर मैं खुद पास नहीं होता तो मैं कैसे कम्युनिकेट करता। चलिए ठीक है, अब चलते हैं हम अपने पहले असाइनमेंट वर्ड की तरफ वर्ड की तरफ। सो यहाँ पर मैंने आईसीआई ब्रांच का लोगो यूज किया है जो कि इजीली नेट में मिल जाता है, आप किसी भी ब्रांच से कर रहे हैं, ठीक है, आपको लोगो आप वेबसाइट में यूट्यूब में लिखेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिर आप इसे बना भी सकते हैं। सिंपल आपको ये लोगो, ये ईगल का लो, लोगो लेना है, नीचे आपको इस प्रकार लिख देना है, ठीक है। वो भी मैं आपको बता दूंगा। आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको ये सब पूरे प्रॉपर बना के भी बता सकता हूँ, ठीक है। अब ऊपर मैंने लिखा है अपने ब्रांच का नाम, जो भी वर्चुअल होता है, ब्रांच नंबर ब्रांच नंबर 172 था। और मेरा टॉपिक क्या था, मैंने इजी और सॉरी सिंपल और यूनिक असाइनमेंट बनाने की कोशिश की है, सिंपल। और जितने टॉपिक मुझे सिखाए गए मैं उनको यूज़ कर सकूँ, मैंने उस पर ज़्यादा ध्यान दिया कि जितने मुझे सिखाए गए मैं उसको यूज़ कर सकूँ, जिससे मेरा फ्यूचर में भी आ, मैं उनको अच्छी तरह से यूज़ कर सकूँ, मतलब मेरे माइंड में रहे। क्या होता है फिफ्टीन डेज़ अगर आप ट्रेनिंग कर रहे हो तो उस टाइम तो आपको याद रहता है, बट फिफ्टीन डेज़ के बाद जैसे ही आपको लास्ट में असाइनमेंट मिलता है तो आप, आप उन सभी टूल्स को भूल जाते हो कि आपको कैसे यूज करना है। नीचे सबमिट, ये आपको सी सी आर ओ नंबर जरूर लिखिएगा नीचे, ठीक है। थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ। ये है टेबल ऑफ कंटेंट, आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। आपको कोई भी टॉपिक में जाना है, सपोज डिजिटल है तो आपको कंट्रोल प्लस इंटर करवाना पड़ेगा, आप डिजिटल कंप्यूटर में आ गए, देखिए आप डायरेक्ट पहुंच गए, मतलब आपको जिस टॉपिक में जंप करना है। तो इस, इसका यूज़ होता है टेबल ऑफ कंटेंट, दो प्रकार से यूज़ कर सकते, मतलब इसका यूज़ मेनली दो, दो टाइप प्रकार, दो बेस में किया जाता है, पर्पज़ के लिए किया जाता है। पहला तो आपकी पेज में, पेज नंबर में कौन सा क्या लिखा हुआ है और कौन सा हेडिंग कब से, टॉपिक कब से स्टार्ट है उसके लिए। और दूसरा हो गया कि आपको सीधे उस टॉपिक में जंप करना है तो कैसे आप ईजिली जंप कर सकते हैं, ठीक है। फिर क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर्स, ये मेरा टॉपिक था, मैंने उसको पहले आ, एक डायग्राम, मैंने सभी चीज़ का यूज़ किया, जिसको जैसे इसमें डायग्राम का यूज़ किया है, एक स्पेशल शेप जो होते हैं, स्पेशल शेप मैं बता देता हूँ कहाँ से आता है आपको। इंसर्ट में जाने के बाद ये शेप्स आते हैं, आप यहाँ से इनका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। टेबल ऑफ कंटेंट के लिए भी मैं, मैं बता दे रहा हूँ आपको। टेबल ऑफ कंटेंट के लिए आप सीधे एक मिनट से मैं ड्रॉप डाउन कर लूँ पहले, ये टेबल ऑफ कंटेंट के लिए आप सीधे यहाँ पर जा सकते हो, लेकिन उसके लिए टेबल ऑफ कंटेंट से पहले पहले आपको, आपको व्यू में जाकर आउटलाइन करना पड़ेगा। ये देखिए, ये, ये आउटलाइन करने के बाद जिससे आपको वो आपका मेन पार्ट क्या है, मेन बॉडी क्या है, आप वो सब क्लियर हो जाता है। इस अगर आपसे नहीं बनता तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको नई वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। ये अब आगे देखते हैं कि ये बेसिस ऑफ टाइप्स हो गया। मैंने डिफरेंट कलर्स, डिफरेंट फॉन्ट्स और डिफरेंट टाइप्स के अंडरलाइन, ये सब, इन सब का यूज करके मतलब किया है, ठीक है, इन सब का यूज किया है। ये इसे बोलते हैं वर्ड रैप। वर्ड रैप कैसे यूज करते हैं, मतलब पहला प-, किसी भी चीज़ का पहला वर्ड किस प्रकार से आप उसे बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, इसमें ये है। फिर आ, मैंने डिफरेंट कलर यूज किया है सो that ये इजीली इंडिकेट कर सके, ये हाईलाइटेड, ठीक है।
ये एग्जांपल को भी मैंने अलग डिफरेंट कलर से यूज बताया, जिससे कि अगर कोई वेरी बहुत जल्दी देख रहा है तो ईजिली वो देख सके कि यहाँ यहाँ पर से हेडिंग चेंज हुई है और यहाँ पर कुछ डिफरेंट चीज़ लिखी हुई है, टोटली अलग से इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पर मैंने ये जो पिक्चर को है इसको मैंने आ, इसको भी इसको बोलते हैं कि रैप टेक्स्ट, रैप टेक्स्ट, और वो होता है ये वर्ड वर्ड रैप। यानी सपोज आपको कोई वर्ड सबसे बड़ा करना है, पहला पैराग्राफ का पैराग्राफ का पहला वर्ड बड़ा रखना है तो उसके लिए, और इस टेक्स्ट को प्रॉपरली एडजस्ट करना है वो उसके लिए होता है। ये भी मैं आपको बता दूंगा। ये फिर कंपैरिजन हुआ तीनों में, और फिर ये मैंने एग्जांपल लिखा, करेक्टर लिखा, फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर्स उनके एग्जाम चित्र और उनकी एग्जांपल्स, करेक्टरिस्टिक्स, ये सब मैंने किए, ठीक है। और ये देखिए जहाँ पर एक ज़्यादा बड़ा पैराग्राफ था वहाँ पर मैंने उनका, उनके लिए भी अलग से थोड़ा हाईलाइटेड किया है, अलग से वर्ड, और साथ में मैंने पीछे water mark ICAI Indore branch भी यूज किया है, आप देख सकते हैं। और नीचे थैंक यू। कुछ चीज़ें और भी थी जो कि आप ऐड कर सकते हैं, जैसे बिब्लियोग्राफी हो गया, हाइपर लिंक का यूज करके, और बुक रेफरेंस या फुट नोट, फुट नोट या हेड नोट जैसे मैंने यूज किया है। ये देखिए पेज नंबर फोर्टीन और ऊपर header note M S Word assignment, नीचे मैंने फुट नोट यूज नहीं करने की कोशिश की क्योंकि मैंने उसे एडजस्ट कर दिया है। आप नीचे भी फुट नोट यूज कर सकते हैं। अगर कोई डाउट हो नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको बताऊंगा। सो अभी के लिए इतना ही इस वीडियो में। Thank you.